क्या SunielShetty ने फाइनली Hera Pheri 3 की कंफर्मेशन कर ली है? क्या अब इस फिल्म में फाइनली Akshay Kumar होने वाले हैं? और SunielShetty ने ऐसा कौन सा काम किया है जिसे सुनकर आप भी कह पड़ेंगे कि SunielShetty रियल लाइफ हीरो है? हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं Bollygrad Studioz, मैं हूं सोनिका जियाल। Hera Pheri 3 की बात बाद में करेंगे, पहले SunielShetty की बात कर लेते हैं जिनसे जुड़ा एक खुलासा हाल ही में हुआ है। और आप जब ये बात सुनेंगे तो आप भी कहने पर मजबूर हो जाएंगे कि SunielShetty रियल और रील दोनों लाइफ के सुपर हीरो हैं। दरअसल 1996 की बात है और मुंबई पुलिस ने कमाटीपुरा के रेड लाइट जोन में छापा मारा था और वहां फंसी 456 लड़कियों को बचाया था और ये लड़कियां सेक्स ट्रैफिकिंग यानी जिस्म फरोशी के धंधे में धकेल दी गई थी और इन सभी की जान पुलिस ने बचाई। और बाद में पता चला कि इन लड़कियों में से 128 लड़कियां नेपाल की थी, लेकिन नेपाल गवर्नमेंट को जब ये पता चला तो उन्होंने इन लड़कियों को वापस बुलाने से साफ इनकार कर दिया। ऐसे में SunielShetty आगे आए और इस सारे मामले में उन्होंने हस्तक्षेप किया और इन लड़कियों को वापस भेजने का इंतजाम किया, सुनिश्चित किया कि ये लड़कियां सही सलामत वहां पहुंच जाएं, इनकी एयर टिकट्स बुक की और इन्हें वहां पहुंचाया। लेकिन SunielShetty ने इसके बारे में कभी किसी को कुछ नहीं कहा, मीडिया में कभी ये बात नहीं आने दी, क्योंकि इन लड़कियों की जान को खतरा हो सकता था, इनकी इमेज पर असर पड़ सकता था, इसीलिए SunielShetty ने कभी ये बात नहीं बताई। इन 128 लड़कियों में एक लड़की थी चरिमाया तमांग। चरिमाया ने इस बारे में एक इंटरव्यू में बताया और कहा कि SunielShetty ने ऐसे वक्त में हमारी मदद की और हमने लगभग समझ लिया था कि हमारी लाइफ ख़त्म हो चुकी है, लेकिन ऐसे वक्त में जब SunielShetty ने हमारी मदद की तो हमें एक नई राह मिली। चरिमाया अब एक एनजीओ में काम करती है और इस एनजीओ को रमन मैग्सेसाई अवार्ड भी मिला है। देखिए, सेक्स ट्रैफिकिंग यानी वेश्यावृत्ति, इसमें लड़कियां खुद की मर्जी से नहीं जाती, इन्हें फंसाया जाता है कई तरीकों से, जैसे शादी के बहाने से, प्यार में फंसाकर या फिर नौकरी के बहाने से इन लड़कियों को फंसाया जाता है और फिर इन्हें बेच दिया जाता है। पूरे देश भर में ऐसे कई मामले सामने आए हैं जिनमें ऐसे मामले पाए गए हैं और लड़कियों को इस देह व्यापार में धकेला गया है। तो SunielShetty ने उस वक्त बहुत बड़ा काम किया था, इन लड़कियों की मदद की, लेकिन कभी किसी को नहीं बताया। लेकिन देखिए, अच्छी बातें सामने आ ही जाती है और सबको सीख दे जाती है। ऐसा ही काम आजकल सोनू सूद भी कर रहे हैं, एक सोशल वर्क कर रहे हैं और इस कोरोना जो महामारी चल रही है उसमें फंसे जो मजदूर है उन्हें घर तक पहुंचाने का काम कर रहे हैं, डायरेक्ट मदद दे रहे हैं। अब तक बहुत सारे एक्टर्स ने मदद की, लेकिन सोनू सूद का जो तरीका है वो वाकई पूरे देश को पसंद आ रहा है और मजदूर और गरीब लोग बहुत ज़्यादा खुश हैं सोनू सूद से। तो हमारे बहुत सारे एक्टर हैं जो रील और रियल दोनों लाइफ में हीरो हैं। तो चलिए अब बात कर लेते हैं Hera Pheri 3 की और काफ़ी टाइम से इस बारे में चर्चा चल रही थी और कहा जा रहा था कि अब ये फिल्म नहीं बनेगी, ठंडे बस्ते में चली गई थी। लेकिन SunielShetty ने हाल ही में हाल ही में एक इंटरव्यू में कहा था कि Hera Pheri 3 बन रही है और प्रोसेस में है इसका वर्क। और ये भी कहा जा रहा था कि Akshay Kumar फिल्म में नहीं होंगे, लेकिन SunielShetty ने इस बात का भी खुलासा कर दिया है। उन्होंने कहा है कि बिना अक्षय के इस फिल्म की कल्पना करना मुश्किल है, यानी कि ये फिल्म में इन तीनों की ही जोड़ी दिखाई जाएगी, यानी PareshRawal, SunielShetty और Akshay Kumar. और Hera Pheri सीरीज का लोगों को बेसब्री से इंतजार रहता है, बहुत एंटरटेनिंग ये सीरीज रहती है, इसीलिए ये फिल्म तो बननी ही चाहिए। और अब कहा जा रहा है कि इसका डायरेक्शन प्रिया दर्शन करेंगे। जो Hera Pheri 2 थी उसका डायरेक्शन नीरज जो बोरा ने किया था, लेकिन अब इस दुनिया में वो नहीं है, तो अब प्रिया दर्शन एक बार फिर से जिम्मा संभाला है और इस फिल्म को डायरेक्ट करेंगे। तो दोस्तों आप हमें बताइए कि Hera Pheri 3 का आपको कितना इंतज़ार है, और हम आपको बॉलीवुड न्यूज़ तो देते ही हैं, लेकिन साथ में बहुत सारी इन्फॉर्मेशन देते हैं, इसीलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और इसी तरह के दूसरे वीडियोस के लिए देखते रहिए हमारा चैनल को Bollygrad Studioz.